खुशी बुटिक में आपका स्वागत है आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफूल रहेगी क्योंकि इस वीडियो में आपको पॉंचे का एक नॉर्मल सा और सुन्दर सा डिजाइन बनाना बताऊंगी जो कि आप कम सिलाई में और सुन्दर डिजाइन बना सकते है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा और चैनल को जो हम सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिएगा तो देखिए मैंने पॉंचे में दो दो लाइन लगा के और बीच में मैंने लहरिया बना लिया है अब बीच के हिस्से में हम ड लहरिया बनाना है और लहरिया हमें सिंपल नहीं बनाना है इस तरह का लहरिया बनाना है देखिए मापको लगा के दिखाती हूँ इस तरह का लहरिया बनाना है और इसके अंदर हम बनाएंगे डिजाइन जैसे हमने इस तरह से लहरिया बना के सिलाई लगाई है सेम तरह के से हम सिलाई लगाएंगे थोड़ी दूर में सिलाई हम सिंपल लगाएंगे इस तरह से इतना लहरिया और इतनी दूर में सिंपल सिलाई अब सिंपल सिलाई के उपर सिंपल लगानी है और बाद में यहां से लहरिया बनाना है अब देखिए यहाँ पे पत्ती टाइप बन गया है तो यहाँ बीच में एक लाइन सिम्पल लगानी है यहाँ तक अब सिलाई हमें इस लाइन पे लगानी है यहाँ तक यहाँ से फिर से डिजाइन बनाएंगे सेम तरीके से ऐसे इस तरह से मैंने लहरिये में एक साइड डिजाइन बना दिया है अब दूसरी साइड बनाएंगे जैसे हमने इस साइड से डिजाइन बनाना स्टाट किया अब हम इस साइड से बनाना स्टाट करेंगे पॉंचे को हम इस तरह से रख लेंगे और यहाँ से सिलाई स्टाट करेंगे अब हमें जैसे इस साइड डिजाइन बनाया है सेम तरीके से इस साइड बना लेना है देखिए डिजाइन बन के रेडी हो गया है कितना सुन्दर लग रहा है बहुत ही आसान तरीके से ये डिजाइन बन गया है तो आप भी अपने सलवार के पहुंचे में इस तरीके से डिजाइन बना सकते हैं वीडियो पसंद आये तो लाइक जरूर से कर दीजिएगा और चैनल को जोने सस्क्राइब ने किया तो खोसी बुटिक चैनल को सस्क्राइब जरूर से कर लीजिएगा मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में